आपका स्वागत है जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुरिंदा खबरे मेरे साथ अभिनित्री कंगना रनावत को आज पुलीस के सामने पेश होना था फिलाल वह उत्तर प्रदेश में फिल्म की शुटिंग कर रही है इसलिए मुंबई पुलीस से थोड़ा और समय मांगा है उदर महराश्र में आज से शीत कालिन सत्र शुरू हुआ उपमुख्यमंत्री अज शैक्षनिक वर्ष 2022-23 के लिए नरसरी से लेकर पहली कक्षा तक के दाखिले की नियूनतम आयू में छूट दी है नियूनतम आयू के लिए कट ओफ तारिक 31 दिसंबर है वही पुने पुलीस ने टीटी परिक्षा घोटाले की सिलसिले में आज सौरप्त्रिपाठी नामक व अबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रही आप हमारे साथ आईपीसी की धारा 291 के तहत मामला दर्च किया गया और इसकी जांच जारी है कंगना विवादित बयान के बाद न केवल मुंबई में बलकी देश के कई हिस्सों में उनके खिलाफ प्राथमी की दर्च हुई थी इस मामले में पिछली सुनवाई के दुरान बंबे हाई कोट ने उनने 22 दिसंबर को मुंबई पुलिस के सामने पेश होने का आदेश दिया था साथी कोट ने महराश्य सरकार को कंगना के खिलाफ 25 जनवरी तक कोई दंडात्म कारवाई नहीं करने का आदेश भी दिया था आदेशा नुसार अभीनेतरी कंगना को आज मुंबई पुलिस के सामने पेश होना था लेकिन कंगना ने मुंबई पुलिस से थोड़ा और समय मांगा है क्योंकि वह फिलाल यूपी में फिल्म की शूटिंग कर रही है याद रहे किस से पहले जब वह पंजाब में थी तब किरतपुर में प्रदशनकारी किसानों ने उनकी कार को रोक लिया था तनाव बरता देख मौके पर पुलिस बल बुलाना पड़ा था काफी देर हंगामा होता रहा करी दो घंडित बाद आखिरकार कंगना ने माफी मांगी इसके बाद किसानों ने उन्हें जाने दिया महराश में हाथ से शीदकालीन सत्र शुरू हुआ उपमुख्यमंत्रिय जीद पवार ने कहा कि सत्र के दुरान 26 विधैक पेश किये जाएंगे जिन में केंदर के तीन कृशी कानूनों के प्रभाव को खत्म करने के लिए राजसरकार द्वारा पहले पेश किये गए विधैकों को निरस्त करना भी शामिल है बता दें कि केंदर सरकार किसानों के आंदूलन को देखते हुए पीछे हट गई थी स्वयम पीएम मोदी ने सामने आकर पिछले महीने तीन कृशी कानूनों को वापस करने की घोशना की थी आर्थिक राजधानी मुंबई में 22-28 डिसमबर तक शीदकालीन सत्र होने वाला है उप मुखेमंद्री अजीत पवार ने कहा किस बार का शीदकालीन सत्र मुंबई में हो रहा है क्योंकि मुखेमंद्री उधव ठाकरे रीड की हड़ी की सरजरी के कारण ज्यादा हवाई यात्रा नहीं कर सकते आमतोर पर शीदकालीन सत्र महराश की दूसरी राजधानी नाकपुर में आयुजित किया जाता है हाला कि उन्होंने कहा कि शिफसिना NCP कॉंग्रेस सरकार नाकपुर में विधान सभा का अगला सत्र आयुजित करने के बारे में सकरात्मक सोच रही है इजुरान पवार ने कहा कि सरकार OBC आरक्षन और MSRTC की चल रही हरता सहित सभी मुद्दों का जवाब देगी उधर विधान सभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र पटनविस ने कहा कि भाजपा OBC के लिए राजितिक आरक्षन और विभिने विभागों के लिए भरती प्रक्रिया में गड़बडी के मुद्दे को सत्र में उठाएगी साथी आपदा प्रभावितों के लिए फसल बीमा में वित्रन में गड़बड का मुद्दा भी उठाएगी भाजपा ने विधान सभा अध्यक्षपत के चनाव में उमिद्वार उतारने का पैसला किया है महराश के पूर्वग्रह मंत्री और राकपा नेता निल देश्मुक की परिशानी कम होने का नाम नहीं ले रही जैसे जैसे मामले तहकी ओर बढ़ रहे हैं एक एकर नए खुला से होते जा रहे हैं अधालत की सकती के अलावा उन पर लगे ब्रशाचार क्या रोपो की जांच के लिए गटित चांदीवाल कमिटी की भी बोहें तनी है इस कमिटी ने उन पर 50,000 रुपे का जुर्माना लगाया है देशमुक के वकील की काणूनी टीम की और से मामले की सुनभाई टालने की मांग करने पर यह जुर्माना लगाया गया कमिटी ने देशमुक के लिए बनाए गये मुक्यमंतरी राहत कोश में जमा करने का निर्देश दिया है बता दें कि यह पहला मौका नहीं है जब कमिटी ने देशमुक पर जुर्माना लगाया इसके पहले भी सुनवाई टालने के लिए देशमुक पर 15,000 रुपे का जुर्माना लगाया गया था देशमुक फिलाल मनी लॉंडरिंग से जुड़े मामलों में आर्थर रोट जेल में न्यायक हिरासत में है इससे पहले मंगलबार को बरख्वास पुलिस अधिकारी सचिन वाजे वा देशमुक को कमिटी के सामने जिरह के लिए पेश किया गया इस दोरान देशमुक की कानुनी टीम से जुड़े वकील की ओर से सुनवाई टालने का आगरह किया गया यूकि वजे से जिरह करने वाले वरिश्ट्र वकील उपलब्ध नहीं थे इस पर कमिटी ने देशमुक पर पचास हजार रुपे का जुर्माना लगाते हुए मामले की सुनवाई बुद्वार तक के लिए स्थगित कर दी महराश के शिक्षब विभाग ने शेशडिक वर्ष 2022-23 के लिए नर्डसरी से लेकर पहली कक्षा तक के दाखिले की न्यूनितम आयू में छूट दी है शिक्षब विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि सरकार के 18 सितंबर 2020 के प्रस्ताफ के नुसार स्कूल में दाखिले के लिए नियूनितम आयू के लिए कट ओफ तारीक 31 दिसंबर है इसके कारण अक्टूबर नवेंबर और दिसंबर में जन्मे बच्चों को स्कूल में दाखिला लेने में दिक्कते आ रही हैं सरकारी परीपत्र में कहा गया कि इस मुद्दे पर विचार करते हुए विशिक्षा विभागने अकादमिक वर्ष 2022 ते इसके लिए दाखिले के वास्ते नियूनितम आयू के मानदन बदर दिये हैं नैनियम के नुसार 1 अक्तूबर 2018 से 41 दिसंबर 2019 के बीच जन्मे तथा 31 दिसंबर 2022 तक 3 साल की नियूनितम आयू पूरी कर चुके बच्चे नर्सरी में दाखिला ले सकते हैं इस तरह एक अक्टूबर 2016 से 31 दिसंबर 2017 के बीच जन में और 31 दिसंबर 2022 तक 5 साल की नियुनितम आयू पूरी कर चुके बच्चे सीनियर केजी में दाखिले के योग्ये हैं पहली कक्षा के लिए नियुनितम आयू 31 दिसंबर 2022 तक 6 वर्ष होनी चाहिए परिपत्र में कहा गया कि प्राइमरी से पूर्वा दाखिले के लिए आयू सीमा में छूट दी जा सकती है पूरे पुलिस ने टी परिक्षा घोटाले के सिलसले में सौरब्त्रपाथी नामक ब्यक्ति को गिरफतार किया सौरप्त्र पार्टी जी ए सॉफ्ट्वेर कंपनी का पूर्वन देशक है उस पर 2018 T.E.T. परिक्षा के परिणाम में हेरफेर करने का आरोप है पुलिस ने इस मामने में उसे उत्तर प्रदेश के लखनाउ से गिरफतार किया पूरे पुलिस इसे पहले T.E.T. भरती खोटाले के सिलसले में जी ए सॉफ्ट्वेर के अश्विन कुमार को गिरफतार कर चुकी है अश्विन कुमार को करनाटा के बंगलूरू से गिरफतार किया गया इसके लावा पुलिस ने महराश राज्य परिक्षा परिशत के पूर्वा एक्त सुखदेव डेरे को कल ही गिरफतार कर चुकी है 2017 में तुकाराम सुपे की नियुक्ती होने तक वो इस पत पर थे सुपे को पुलिस पहले ही गिरफतार कर चुकी है डेरे को साल 2018 की TET परिक्षा में अनियमत्ता के मामले में गिरफतार किया गया है डेरे और दूसरे आरोपियों के खिलाव पुलिस ने अलग FIR दर्च की है पुलिस आइक तमिताब गुपता ने बताया कि साल 2018 में TET में 500 परिक्षारतियों को फर्जी तरीके से पास किया गया था पैसे देने वाले विध्यारतियों से उत्तर पुस्तिका में उन सवालों के जवाब खाली छोड़ने को कहा जाता है लेकिन जिसकी जानकारी उन्हीं नहीं थी बाद में उत्तर पुस्तिका में बतलाव कर परिक्षारतियों को पास कर दिया जाता था मामले की शिकायत तभी दर्च कर ली गई थी लेकिन जाँच आगे नहीं बढ़ सकी डेरे के खिलाव साल 2016 में भी बिभागी जाँच हो चुकी है उस दुरान वो और अंगबाद के शेत्रिय प्रमुक थे एक कॉंग्रेस नेताने पार्टी की कार्य कार्य अधिक्ष्य सुनिया गांधी को चिठ्ठी लिकर इच्छा मृत्यों की मांग की है उनके इस कदम से राजनेती खलकों में भारी बैचैनी है तो एक वकिल की हरकतों ने मदरास हाई कोट को शर्मिंदा कर दिया है वर्चूल कोट में सुनवाई के दोरान वकिल साहब किसी महीला से इश्क फरमाने लगे और उनका कैमेरा ओन रहे गया वयुत्तर प्रदेश के कानपुर में डांस अकैडमी चलाने वाले के खिलाफ डांस सिखाने की आड में किशोरियों से दुशकर्म करने के आरोप लगे है जांज में इसकी पुष्टी भी हो चुकी है इस बीच थल सिनाध्यक्षव एमेम नर्वणे ने कहा कि भारत में निर्मित साथ लाग निपुन बारोदी सुरोंगों के जरिए चीन और पाकिस्तान सीमा पर रक्षा के पहली पंक्ती बनाई जाएगी उधर पाहाडों से आ रही ठंडी हवा के कारण समुचा उत्तर पश्चिम भारत शीत लहर की चपेट में है राजधानी दिल्ली में लगातार नियूनतम तापमान सामन्य से चार कम चार डिग्री सेल्सियस तक लुड़ा गया है देश की इन पाच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रही आप हमारे साथ कॉंग्रेस नेता डॉक्टर शाम प्रकाश शुकला ने पार्टी की कारेकारियादिक्ष सोनिया गांधी को चिठिली कर इचामृत्यों की मांग की है कॉंग्रेस नेता ने पती, पत्नी और पोत्रों की इचामृत्यों की भी मांग की है कॉंग्रेस निता ने आरोप लगाया कि राजस्तान में उनके बेटे और बहु को जूटे मुकद में फसा कर जेल में कैद कर दिया गया है राजस्तान सरकार उनकी जमानत भी नहीं होने दे रही है कॉंग्रेस निता ने कहा कि अगर उनके परिवार को राहत नहीं मिली तो वह राजस्तान विदान सबा में जाकर आत्मधा करेंगे मुलरुप से उत्तरपदेश के हर्दवी के रहने वाले डॉक्टर शांपर का शुकला कॉंग्रेस के पूरमासचु और प्रवक्ता रह चुके है पार्टी में वह कई और पदों को भी संभाल चुके है सोनिया गांधी को लिखी चिठी में उन्होंने आरोप लगया कि उनका बेटा प्रद्या प्रतिक शुकला श्रीज जायन आदर्श विद्या निकेतन इंटर कॉलेज चा का बिकानेर में प्राचार्य था और उनकी बहुँ प्रिया शुकला वही टीचर थी 27 मार्च 2016 को श्रीज जैन आदर्श विद्या निकेतन इंटर कॉलेज में एक छात्रा पीटी आई ब्रुजेंदर सिंग के आवास में आपति जनक हालत में पाई गई थी इस घटना के सामने आने पर प्राचारे होने के नाते प्रद्या प्रतिक शुकला ने PTI ब्रुजेंदर सिंग से माफी नामा लिखवा लिया था 28 मार्च 2016 को उस लड़की ने कॉलेज परिसर में बने पानी के टैंग में कूत कर जान दे दी थी कॉंग्रेसी निता का आरोप है कि 8 अक्तूबर 2021 को बेटे प्रद्या प्रतिक शुकला और बहु प्रिया शुकला को राष्टे मानवादिकार आयोक के दबाव में हरीजन एक्ट में तहट फसा दिया गया जिसके बाद बिकानेर की कोर्ट के जज ने 6 साल के शश्रम कारावास की सजा सुनाई और 20,000 का जुर्मा लगा कर जेल भेज दिया एक वकील की हरकतों ने मदरास हाई कोर्ट को शर्मिन्दा कर दिया है वर्चल कोर्ट में सुनवाई के दवरान वकिल साहब किसी महिला से इश्रमाने लगे उनका कैमेरा ओन रह गया और सब कुछ टेलिकास्ट हो गया अदालत ने CBCID को मामला धर्च कर जांच के आदेश दिया है वकिल उस समय अपने केस की बारी का आने का इंतजार कर रहे थे जब उन पर इश्क का बुखा चड़ा कटना सोमवार सुबह की है एक तरब जब साहब वीडियो कॉन्फरेंस से मामले सुन रहे थे उदर वकिल साहब की हरकतों ने सब का ध्यान खिच लिया वीडियो में वकिल साहब किसी महिला के साथ अंतररंग दिख रहे थे अदालत ने कहा कि वस सुनवाई के दोरान अश्लिता के ऐसे प्रदर्शन को मुखदर्शक बन कर नहीं देख सकती मदरास हाई कोट ने वीडियो का संग्यान लेते हुए खुदी आपरादिक आउमानना की कारवाई शुरू कर दी अदालत ने पुलिस को मामले में IT1 के तक प्राथमी की दर्च करने और 23 दिसमबर तक शुरुवाती रिपोर्ट देने का निर्देश दिया कोट ने अश्रिल कुर्त में हिस्सा लेने वालों के नाम बताने को भी कहा है उदर तामिलनाडो और पड़ुचरी की बार काउंसिल ने अड़ोकेट आडिश शांतन कुरुशनन के वकलत करने पर रोक लगा दी है चन्ने पुलिस कमिशनर को निर्देश दिये गए है कि वह वीडियो के सर्कुलेशन को रुकवाए इंटरनेट से वीडियो हटाने का भी निर्देश दिये कोट ने कहा कि वह हाइब्रीड मोड में सुनवाई पर पुनरविचार की सोच रहे है कारेकारी मुख्यनयादिश इस संबन में फैसला करेंगे उत्तरप्रदेश के कानपूर में गोविन नगरस्तित गुने जिनिवासी हिमाशु सोनी आरवन डास अकैडमी चलाता है साइबर ठकी की जांच करते हुए पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है कि हिमाशु ने डांस सिखाने की आर्ड में किशोरियों से दुश्कर्म किया उनके अश्लिल वीडियोस बनाए उनसे पैसे वसुले पुलिस ने उसको जेल भिजा था अब तक चार पीडिता एस सामने आ चुकी है एक पीडिता बालिग है जबकि अन्यतीन किशोरिया है उनकी उम्र महस 13-14 साल है पुलिस ने मंगलवार को तीनों पीडित किशोरियों के बयान दल्च किये किशोरिया ने बताया कि डांस टीचर जब डांस सिखाता था तब वह बैड टच करता था बाद में उसने बहका कर डरा धमका कर उनके साथ दुशकर्म किया अश्लिल वीडियो भी बनाएं वीडियो वारल करने की धमकी दे कर वह इनके साथ गलत काम करता था हिमाशू ने कई बार किशोरियों को अपना शिकार बनाया डरा कर रकम भी वसुली जाज में भी सामने आया है कि हिमाशू किशोरियों को डराता था कहता था कि वह उनके परियार वालों को मार देगा इसलिए वो खामोश रहे अगर किसी को कुछ बताया तो उसका खामी आज़ा परियार वाले भुकतेंगे हिमाशो की कर्तुत के बारे में पीडित परिवारों से संपर्क किया गया लेकिन बदनामी के डर से वह लोग कुछ भी कारवाई करने से इंकार करते रहे अभी तक पीडित तीन किशोरियों ने डांस टीचर हिमाशो सोनी की कर्तुतों की दांस ताब बया की है पुलिस ने तीनों के बयान दर्च किया है एक दो दिन में पिडिताओं के कोट में बयान दर्च कराए जाएंगे भारत ने निर्मित 7 लाग निपुन बारोधी सुरंगों के जरीए चीन और पाकिस्तान सीमया पर रक्षा की पहली पंक्ती बनाई जाएगी यह मानोरोधी सुरंगे आईडेस के मिश्रन से तयार की जा रही है थल सिनादेश्चा एमेम नर्वने ने बताया कि इनकी तरह की भारत में बनी विभव और विशाल एंटी टैंक बारोधी सुरंगों का परिक्षन भी एडवांस टेज पर किया जा रहा है जो सीमा पर लगाई जा सकती है भारत द्वारा बनाए कवच युकत इंजिनियर निगरानी वहान के 53 में से पहले बैच के 14 वहानों को सेना में शामिल करने के मौके पर सेनादेश्च ने बताया कि सेना में नई शामिल होने जा रही बारोधी सुरंगे DRDO द्वारा प्राइवेट सेक्टर की कमपनियों के साथ विकसित की गई है इनने सेना की जुरते पूरी करने की योग यो पाया गया तो आने वाले समय में शामिल कर लिया जाएगा सूतरों ने बताया कि निपून, विभो और विशाल के लावा तीन से अधीक नई बारोधी सुरंगे सेना में निकट भविशा में शामिल की जा सकती है इनमें प्रचन, उल्का और पार्त प्रमुख है जानकारों के मताबिक बारोधी सुरंगे सेना के लिए अमोग अस्तरतों है लेकिन आंधी तूफान बारीज जैसे कारणों से सालों से दबी बारोधी सुरंगे एक जगह से खिसक कर जब दूसरी जगह चली जाती है तो सैनिकों के लिए ही खतरनाक हो जाती है भूसकलन के कारण भी कई बार ये बारोधी सुरंगे जमिन के उपर आ जाती है जिनके कारण आमलोग यासे निक मारे जाते हैं पहाडों से आ रही थंडी हवा के कारण समूचा उत्तर पश्रम भारत शीत लेहर की चपेट में है राज़ानी दल्ली में लगाता न्यूनितम तापमान सामाने से 4 डिग्री कम सेल्शिस दर्ज किया गया है जमु कश्मीर, पंजाव, हरियाना, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तसगर, बिहार, पश्रम, बंगाल, कच्छ से लेकर तेलंगाना में शीत लहर जारी है मौसम विशेश अग्यों का कहना है कि हवा की गती में कमी आने की कारण थंड से हलकी राहत मिलेगी बुद्वार यानि आज से न्यूनितम तापमान में बृधी होगी, इसे शीत लहर से राहत मिलने की उमीद है इसे पहले सुमवार को न्यूनितम तापमान सामाने से 5 डिगरी कम यानि 3.2 डिगरी तक चला गया था जो इस सीजन का सबसे सर्द दिन रहा कश्मीर में मंगलवार को भीशन सर्दी के 40 दिन वाले चले कला की शुरवात हो चुकी है लेकिन पहले ही दिन मौसम महरबान रहा शुरी नगर का न्यूनितम तापमान माइनस 2.8 डिगरी रहा जो कि पिछली रात माइनस 5.8 डिगरी था घाटी के उपरी इलाकों में 23 दिसंबर को हलकी बर्वबारी की संभावना है 26 दिसंबर से मैदानी सहित पहारी इलाकों में भीशन बर्वबारी की संभावना है दिल्ली में मंगलबार को अधिक्तिम तापमान सामानने से एक अधिक यानि 22.4 डिगरी सेल्शिस रहा और दिन भर धूप निकलने के कारण लोगों को थंड से थोड़ी राहत मिली सूरज ढलते ही फिर से लोगों की कपकपी छूट गई बीते 24 घंटों में हवा में नमी का स्तर 30-94 फीस्दी रेकॉर्ड हुआ दुनिया भर में आज एक तलाक चर्चा में हैं क्योंकि अभी तक इतना महंगा तलाक सामने नहीं आया है मामला दुपई के किंग शेक मोहमद बिन राशित अलमक्तूम से जुड़ा है उन्होंने अपनी पत्नी राजकुमारी हया से तलाक ले लिया है जिसके बदले में उन्हें लगभग 5500 करोड रुपे राजकुमारी हया को देने होंगे वही चिनी समाच के उलट चिन में जल्द ही गर्भवती महिलाय पती की आपती के बावजुद सीजेरियन प्रसव चुन सकेगी सरकार उन्हें ये हग देने जा रही है तो कोरोना के मामले बढ़ने के बावजुद ब्रिटेन के प्रधान मंतरी बॉरिस जॉंसन ने इंग्लेंड में क्रिस्मस से पहले सक्त लॉकडाउन लागो करने से साफ इंकार कर दिया है इसे बीच पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इमरान खान ने कबूल कर लिया है कि अफगानिस्तान में 20 साल लंबे चले आतंग के खिलाफ युद्ध में पाकिस्तान के शामिल होने का फैसला जनहित में नहीं बलकि धन पाने के लिए किया गया था उधर एक बेजुमन प्राने भी आज खास चर्चा में हैं जी हां हम बात कर रहे हैं लुप्त हो रहे हैं सफेद गैंडे के बारे में अफरिका के एक चिडिया घर में सफेद गैंडे ने जरम लिया है कौतू हलवश इसे लिटिल मिरेकल यानि छोटा सा चमतकार कहा जा रहा है दुनिया भरकिन पाज बड़ी खबरों को विस्तार से जाने के लिए बने रही आप हमारे साथ दुबई के किंग शेक मुहमद बिन रशिद अलमक्तूम ने अपनी पतनी राजकुमारी हया से तलाख ले लिया है इसके बदले में उन्हें लगबग 5500 कुल रुपे राजकुमारी हया को देने होंगे बिटन हाइकोट ने कहा कि किंग को यह रकम डिवर्स सेटल्मेंट और बच्चों के सुरक्षित भविश्य के लिए देनी होंगी यह सेटल्मेंट बिटिश कानून इतियास के सबसे बड़े सेटल्मेंट में से एक है राजकुमारी हया जॉर्डन के पूरराजा हुसेन की बेटी है हाइकोट के जब फिलिप मूर ने अपने फैसले में कहा कि राजकुमारी हया और उनके बच्चों को आतंगवाद या फिर अपन जैसे खत्रस से बचना वो सुरक्षा देने के लिए खास इंतजाम होने चाहिए ब्रिटन में उन्हें खास सुरक्षा की जरूरत होगी वकीलों के मताबिक शेक की ओर से दी जाने वाले रकम में से 2500 करोड रुपे राजकुमारी हया को एक मुझ दिये जाएंगे उनके दोनों बच्चों के सुरक्षित भविशक के लिए 2900 करोड रुपे सिक्यरोटी के तोर पर बैंक में रखे जाएंगे इसके अलावा बच्चों के बड़े होने पर हर साल 112 करोड रुपे देने होंगे राजकुमारी हया ने इस सेटल्मेंट के लिए लगबग 14,000 रुपे करोड रुपे मांगे थे कानूनी जानकारों के मताबिक शासक दोराज शायद ही इसके खिलाप अपिल की जाएगी राजकुमारी हया शेक मुहमत की छटवी पत्नी है उन्होंने आक्सपर्ट से राजनिती, दर्शन शास्त्र और रतर शास्त्र की पढ़ाय की है 2004 में दुबे के किंग शेक मुहमत बिन रशित अलमक्तुम से निका किया था वह 2019 में अचारक दुबे छोड़ कर इंगलेंड चली गई इसके बाद अपने पती पर कई आरोप लगा है राजकुमारी ने खुद को जान का खत्रा भी बताया था चीन में जल्दी गर्भोती महला है पती की आपत्ती के बावजू सीजेरियन प्रसर चून सकेंगी सरकारों ने यह हग देने जा रही है शक्तिशाली परंपरावाली चीनी समाच के उलट इस कदम गोप महला अधिकारों की रक्षा की दिशा में ताजा कदम माना जा रहा है चिन की संसदिय स्थाई समेती इस हपते महला अधिकार वही इस संरक्षन कानून संशोधन समेत कई विडियों को पर चर्चा के लिए बैठ करगी यह कानून सबसे पहले 1992 में पारित हुआ था फिलाल वहाँ पती की मन्जूर के बाद ही कोई अस्पताल गर्भवती को सिरेजियन पसोग की अनुमती देता है यह कानून कई वर्षों से प्रभाव में है लेकिन समाजव अर्थयोस्ता की तरक्की के साथ कुछ समस्याय ख़त नहीं हुई और कुछ नई दिक्कते भी सामने आखडी हुई लिहाजा इसमें संशोदन किया जाएगा मौजूदा कानून के तहट महिलाओ को बराबर अधिकार मिलने थे लेकिन अब भी उन्हें विवाव बच्चे पैदा करने से लेकर करियर बने तक में पारिवारिक सामाजिक दबाओ का सामना करना पड़ता है नई कानून पर भी चिनी समाज में बहस तेज हो गई है कुछ लोगों का कहना है कि सिजेरियन प्रसव से महिला और शिशु को नुकसान हो सकता है ओप्रेशन कराने वाली माताओं को ठीक होने में भी ज्यादा समय लगेगा माना जा रहा है कि इस नर्णे के खिलाप लोग लामबंध हो सकते हैं इसलिए सरकारे नियंतरन के हर उपायों की समिक्षा कर ली गई है दुनिया में कोरोना के नए वरियंट को लेकर काफी चिंता है हाला कि तेजी से फैलने वाले ओमिक्रॉन को लेकर ब्रिटन के ब्रधान मंतरी जोरिस बॉंसन ने इंगलेंड में क्रिस्मस से पहले सकत लॉग डॉन करने से साफ इनकार कर दिया है उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन विरियंट से सम्मधित आकडों के समिक्षा की जाएगी अगले हपते के बाद लॉगडाउन पर विचार करेंगे पीम जॉनसन से एक वीडियो क्लिप जारी कर कहा कि ओमिक्रॉन पर बहुत बारिकी से निगरानी रखी जा रही है अगर सिती बिगरती है तो हम जरूरत पढ़ने पर कारवाई करेंगे सरकार आकडों की बारकी से निगरानी कर रही है और यदि आवश्यक होगी तो क्रिसमस के बाद कारवाई करने में संकोश नहीं करेगी हाला कि छूट देते हुए उन्होंने कहा कि लोग अपने क्रिसमस योजनाओं के साथ आगे बढ़ सकते हैं लेकिन उनको सावधानी बरतनी चाहिए एतिहातन सभी नागरिक बुस्टर डोज ले इस बिच महाराणी एलिजबेट ने पुर्व इंग्लेंड के नौर्फॉक में अपने सेंट्रिगम इंस्टेट पर पारंपारी क्रिसमस योजनाओं छोड़ने की घोशना की है इस फैसले को बकिंगम पैलेंस ने वेक्तिकत निरने करार दिया है बतादे की क्रिसमस की सुबह को राजपरिवार के सदे सथ सेंट्रिगम इंस्टेट पर एकत्रित होते है यह दूसरा साल है जब महाराणी की वज़ज से महाराणी की पारंपारी क्रिसमस यात्रा योजनादरत की गई है पाकिस्तान के प्रदानमंत्री इम्रान खान ने उस सच को कबूल कर लिया है जिसे पाकिस्तानी सेन्यत आनाशाह जनरल परवेज मुशर्रफ लंबे समय से छिफाय हुए थे प्रदनमंत्री इमरान खान ने अमरिका के अफगानिस्तान में 20 साल लंबे चले आतना के खिलाब युद्ध में पाकिस्तान के शामिल होने के फैसले पर अफसोस जताया और कहा कि ये फैसला जनहित में नहीं बलकि धन पाने के लिए किया गया था साथी इमरान ने इसे खुद ही अपने आपको दिया गया जक्त करार दिया अफगानिस्तान में दो दशक चले युद्ध में पाकिस्तान की भागिदारी क्यालो चक्रह खान ने दावा किया कि वह वर्ष 2001 में निर्ने लेने वालों के करीबी थे जब ततकालीन सेने शासक जनरल परवेज उशारप ने आतना के खिलाफ युद्ध का हिस्सा बनने का निर्ने लिया था इसलमाबाद में विदेश मंत्राले के अधिकारियों को समधित करते हुए इमरान खान ने यह बयान दिया और पैसे के लिए अपने देश के सम्मान का सौधा किया हमने ऐसी विदेश निती बनाई जो की जनहीत के खिलाप रही मुशर्णरफ की पोल एक एक कर के खुलती जा रही है जिसका दावा पिछले दिनों पत्रकार अहमेद नूरानी ने भी किया था ब्रिटेन के एक चिड्यागर में एक सफ़ेद गेंडे ने जन्म लिया जिसे लिटल मिरैकल यानी छोटा सा चमतकार कहा जा रहा है उसका जन्म लोईस टॉफ्ट के पास अमेरिका अलायो चिड्यागर में हुआ है उसकी मान नजीरी का उम्र 9 साल और पिताजिंबा की उम्र 13 साल है इस चिड्यागर में पहली बार किसी पशु का जन्म हुआ है इस चिड्यागर में पहले से चार दक्षिनी सफ़ेद गेंडे मौजुद है इस गेंडे को चमतकार इसले कहा जा रहा है क्योंकि एक समय पर यह प्रजाती विलुप्ती की कगार पर पहुँच गई थी 1990 के दशक में इस प्रजाती के दुनिया में सिर्फ 50 से 100 सफ़ेद गेंडे ही बचे थे सरक्षन के सफल प्रयासों के चलते इसकी आबादी में बढ़ोत तरी हुई और आज इन किसंग के 18,000 तक पहुँच गई है हाला कि अवेश शिकार के चलते इने जंगल में खद्रे के करीब शेनी के जानवरों में गिना जाता है अफरिका अलाइव के एक अधिकारी ने कहा कि इस गेंडे का जन वाकई एक चमतकार है नजीरी और उसका बचा पूरी तरह से स्वास्थ है लेकिन चूकी नजीरी पहली बार मा बनी है इसलिए हम लगातार उस पर करीब से नजर बनाए हुए है फिलाल सफेद गेंडे का कोई नाम नहीं रखा गया है अभी तक यह भी नहीं पता है कि यह नर है या मादा इस प्रजाती के नवजाद गेंडो का वजन जन के समय आमतोर पर 40-60 किलोग्राम के बीच होता है यह जन के सिर्फ एक गंटे बाद ही खड़े होने में सक्षम होते है और तुरंट बाद दूद पिने का प्रयास करने लगते है तो आज की इस खास पेशकर्ष में बस इतना ही आपसे कल फिर मुलागात होगी तब तक देखते रहिए वीकेबी नियूस नमस्कार